हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे कि इस तरह का डबल डोर का जो डिज़ाइन होता है उसका toolpath किस तरह से बनाए जाते हैं और इस डिज़ाइन को किस तरह से हम सेट कर सकते हैं। तो ये जो डबल डोर होता है इसका आधा ऐसे नाप लेके ओरिजिन ये कोने से सेट करके ये दोनों डिज़ाइन जो है उसको पेस्ट करने के बाद हम एक साथ में काट सकते हैं, या तो ओरिजिन सेंटर में सेट करके खाली इतना सा साइज लेके ओरिजिन लेके हम काम कर सकते हैं। तो जब डोर पूरा प्लेन आ जाता है जो जॉइंट करके, तब हम पूरा डोर का toolpath बना के सेट करेंगे। और अगर पैनल मिस्त्री लोग अलग सा जोड़ के पैनल बना के अगर देते हैं तो खाली इतना सा जगह को सिलेक्ट करके इधर से सेंटर ओरिजिन सेट करके हम काम करेंगे। सपोज इधर 24 इंच बाई 72 इंच का हमारा डोर है, तो ओके कर देंगे। इसके बाद क्या करना है, एक रेक्टेंगल लेंगे जिसका विड्थ होगा 26 इंच और हाइट होगा 72 इंच। फिर क्रिएट क्लोज, F9 press करके इसको पेज के मिडिल में रखेंगे। अभी ऑफसेट देंगे 4 इंच का, ठीक है। और इसके बीच में एक 4 इंच का पट्टी बनाएंगे, क्रिएट क्लोज। अभी क्या करेंगे, F9 press करके इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। फिर ये वाला सिलेक्ट करके शिफ्ट प्रेस करके ये वाला रेक्टेंगल सिलेक्ट करेंगे और ये वाला जगह पे जाके इसको हम सब्ट्रैक्ट वेक्टर कर देंगे। तो ऐसे आ गया। अभी ओरिजिन हम इधर से सेट करके दोनों डिजाइन को इधर पेस्ट करेंगे और toolpath बना देंगे। अभी हम क्या करेंगे, जो टॉप वाला डिजाइन है उसको ये टॉप वाला जगह में पेस्ट कर देंगे। तो इंपोर्ट ऑप्शन में जाके पहले टॉप वाला डिजाइन को लेते हैं, इधर ऐसे रख देते हैं। फिर ये टॉप वाला साइज को देख लेंगे, इधर से ट्रांसफॉर्म में जाके 16 इंच बाई 30 इंच है तो विड्थ इधर लिखेंगे 16 और हाइट लिखेंगे 30, अप्लाई। इसके बाद क्या करना है, इसको सिलेक्ट करके शिफ्ट प्रेस करके ये वाला रेक्टेंगल और उसके बाद सेंटर वेक्टर कर देंगे। फिर इसको हम इस तरह से पेस्ट कर देंगे।
ये देखिए पेस्ट हो गया, इसको क्लोज कर देते हैं। इसके बाद रिलीफ ऑप्शन में जाके इंपोर्ट, फिर बॉटम वाला डिजाइन जो है उसको लेंगे, उसका भी साइज इधर से देख लेंगे, ये सिलेक्ट करके देखिए सोलह बाई तीस है, तो इधर सोलह और इधर तीस, अप्लाई। फिर इसको सिलेक्ट करके उस तरह से शिफ्ट प्रेस करके इधर और सेंटर वेक्टर, फिर इसको हम पेस्ट कर देंगे। ये दोनों पेस्ट हो जाने के बाद हमें क्या करना है, दोनों का हाइट बराबर है कि नहीं हम चेक करेंगे। कैसे, इसको पहले सिलेक्ट कर लेंगे, फिर ये वाला जगह पे जाके इसका हाइट देख लेंगे। हाइट देखने के टाइम पे मॉडल सेट साइज हमें मिलीमीटर में इसको कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। फिर इधर जाके देखिए सत्रह है तो इतना हाइट नहीं लगता है डोर पे, दस एम एम कर देंगे इसको, सिलेक्टेड वेक्टर को दस एम एम करेंगे पहले। फिर दूसरा वाला जो है उसको सिलेक्ट कर लेंगे, इधर भी सिलेक्टेड वेक्टर को दस एम एम कर देंगे। बस अभी ये हो गया। इसके बाद विंडोज में जाके टाइल वर्टिकली, अभी ओरिजिन देखिए हम कहाँ से सेट किए हैं उसके ऊपर सब कुछ है। तो इधर क्या करेंगे, हम ये दोनों लाइन को ऐसे सिलेक्ट कर लेंगे और ऑफसेट में जाके इनसाइड में पॉइंट फाइव ऑफसेट देंगे। फिर toolpath में जाके सबसे पहले लाइन चेक करेंगे, इनसाइड में पॉइंट फाइव सिलेक्ट, इधर सिक्स एम एम एन मिल दे के पॉइंट फाइव ओके सिलेक्ट। इसके बाद सेटअप में जाएंगे, जितना हमारा मटेरियल होगा सपोज पैंतीस एम एम तो इधर पैंतीस एम एम लिखेंगे, ओके। फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, क्लोज। अभी बॉल नोज से इसको फिनिश करना है, सपोज आपको छः एम एम बॉल नोज से करना है तो इधर जाके थ्री डी में सिलेक्ट वेक्टर, ये दस एम एम का डिजाइन है तो जेड रैपिंग का जरूरत नहीं पड़ेगा, तो सिलेक्ट ऑप्शन में जाके आप छः एम एम बॉल नोज लेंगे, इधर पॉइंट फाइव स्टेप डाउन देंगे, बाकी जैसा है वैसा ही रहेगा, ओके सिलेक्ट, फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक। तो देखिए सिलेक्टेड वेक्टर में toolpath हो जाएगा। ये तो हुआ पूरा डोर डिजाइन कटिंग करने के लिए। और अगर आपके पास पैनल बना के दिया है तो क्या करेंगे वो भी दिखा देता हूँ।
तो इस तरह से पूरा डोर का आप toolpath बना सकते हैं और इतना सा ही खाली कटिंग होगा, पूरा कटिंग नहीं होगा, ठीक है। ये सिमुलेशन भी देख सकते हैं। और अगर इस तरह से आपको काम नहीं करना है, पैनल बना के दिया है, तो वो प्रोसेस भी दिखाता हूँ। तो ये प्लेन अगर वुड का डोर आए उसके ऊपर इस तरह से हम काम करेंगे। और अगर पैनल बना के दिया है तो क्या करेंगे देखिए, तब क्या करना है, जितना पैनल का साइज है, सपोज 16 बाई बत्तीस का हमारा एक एक पैनल का साइज है, तब हमें सेंटर अलाइनमेंट करके toolpath बनाना है। फिर इसको ओके कर देंगे। रिलीफ एक बना के दिखाते हैं, रिलीफ इंपोर्ट, तो सपोज बॉटम वाला, तो बॉटम ऐसे सिलेक्ट कर लेंगे। के बाद मॉडल में जाके सेट साइज हम मिलीमीटर में इसको कन्वर्ट कर लेंगे, इधर 10 एम एम लिख देंगे, अप्लाई। ये साइज कितना लिए हैं मिलीमीटर में, ओ अच्छा मिलीमीटर में साइज लिए हैं, तो एक होगा चार सौ पाँच, चार सौ छः, चार सौ छः पॉइंट फोर, और ये है आठ सौ बारह पॉइंट एट, आठ सौ बारह पॉइंट एट, अप्लाई। फिर इसको सिलेक्ट करके एफ नाइन और इसको पेस्ट कर देंगे। एफ नाइन अगर किसी का काम नहीं करता है तो ये वाला जगह देख रहे हैं सेंटर इन पेज, ये ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, फिर पेस्ट, इधर क्लिक कीजिए, विंडोज टाइल वर्टिकली, देखिए सेंटर पे ओरिजिन सेट किया हुआ है। तो अभी क्या करना है, ये जो लाइन है इसको सिलेक्ट करेंगे, ऑफसेट में जाएंगे, इनसाइड में पॉइंट फाइव ऑफसेट देंगे। फिर इसी लाइन को सिलेक्ट करके जैसे मैंने दिखाया था पहले एक लाइन चेक करना है, तो इनसाइड में पॉइंट फाइव स्टेप डाउन देके छः एम एम एंड लेकर इधर point five okay select, material आपका जितना होगा उतना लिख देंगे, ओके। इसके बाद नाउ, फिर क्लोज। इसके बाद थ्री डी करना है तो ये थ्री डी वाला लेकर सिलेक्टेड वेक्टर में छः एम एम बॉल नोज दे के आप फिनिश कर दीजिए। और फिनिशिंग अच्छा आप चाहते हैं तो बीट के हिसाब से सिमुलेशन एक बार चेक कर लीजिएगा, लेके काम कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। नाउ तो इस तरह से आप अलग-अलग पैनल को सेट करके भी डिजाइन काट सकते हैं और या तो पूरा डोर को भी सिलेक्ट करके आप काम कर सकते हैं।
कभी ये लेफ्ट साइड में अलग है तो आपको मिरर ऑप्शन में जाके इसको खाली मिरर हॉरिजॉन्टली करके लेना है, ठीक है। तो एक बार सिमुलेशन देख लीजिए। Double door panel design को सेट कर सकते हैं और toolpath बना के कटिंग कर सकते हैं। Thank you friends, best of luck.